गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स आज का हमारा टोपिक है जनरल कंडिशन्स ओफ स्पॉंटेनिटी एंड एकलिब्रियम तो जैसा कि हम जानते हैं कि रिवर्सिबल ट्रांसफोर्मेशन में सिस्टम जो है एकलिब्रियम स्टेट से अनंत शुष्क में रूप से विस्थाप तो यदि किसी प्रक्रम में उत्क्रमनिय रूप से किसी परंताब T पर DQ रिवर्सिबल उश्मा का अवशुषन होता है तो तंत्र की एंट्रोपी में शुष्कम परिवर्तन Ds को हम निमने प्रकार से बता सकते हैं Ds बराबर DQ रिवर्सिबल अपॉन T यानि कि TDS बराबर क्या हो गया Q-reversible तो यदि प्रक्रम में रूपांत्रन irreversible रूप से होता है तो वह प्रक्रम स्वतहे प्रवर्तित होता है यानि कि spontaneous होता है अर्थार्थ उसकी एक ही दिशा होती है यह प्रक्रम unidirectional होता है और ऐसा तभी possible है जब TDS is greater than Q-reversible यानि कि समीकरन 145 जो है वो spontaneity की condition है यानि कि समीकरन 143 और 145 का जब हम combination करते हैं तो समीकरन 145 प्रात होती है जो क्या है TDS is greater than or equal to Q-reversible तो यहां जो बराबर का चिन्न है वो उश्मा के उतक्रमनिये अवशोशन यानि कि उतक्रमनिये रूपांत्रन तथा जो ऐसा मानता का चिन्न है वो उश्मा के अ irreversible transformation को प्रदर्शित करता है ठीक है तो इस प्रकार समीकरन 145 में ऐसा मानता जो है वो spontaneity और जो समानता है वो equilibrium state की conditions है ठीक है अब है उश्मा गतिकी के प्रथम नियम के अनुसार यान कि DE बराबर Q-W यानि कि Q बराबर क्या हो गया चेंज इन्टरनल एनरजी प्लस वर्क done यानि कि समीकरन 145 और 146 के द्वारा जब हम मान रखेंगे तो समीकरन क्या प्राप्त होगी आपके TDS is greater than or equal to DE plus W अब यहां हम करेंगे पक्षांतरन तो TDS minus DE minus W is greater than or equal to 0 चोकि हम जानते हैं W बराबर क्या होता है PDV होता है इसलिए TDS minus DE minus PDV is greater than or equal to 0 ठीक है तो समीकरन 148 जो है वो रुपांतरन की साम्यवस्था और जो आपके ऐसा मानता वाला चिन्न है वो spontaneity की conditions को determine करता है और यहां पर DS, DE, DV और जो W है वो transformation में होने वाले entropy change, internal energy change और volume change तता किये गए कारिये हैं ठीक है अब है आपके conditions of thermal equilibrium यानकी तापिये साम्यवस्था ठीक है अब हो लेंगे thermal equilibrium state तो तापिये साम्यवस्था की शर्ते निर्दारेत करने के लिए हम एक isolated system पर विचार करते हैं तो isolated system ऐसा system होता है जो कि surrounding से ने तो उर्जा का और नहीं matter का exchange करता है यानिकि इस system की दुआरा किया गया कारिये और उर्जा दोनों ही जो है परिवर्तित र मान भी क्या रहता है isolated system के लिए 0 तो यह दोनों मान अब हम समयकरण 148 में replace करेंगे तो TDS की value क्या जाएगी TDS is greater than or equal to 0 यानिकि हम बोले delta S is greater than or equal to 0 यानिकि समयकरण 189 इस पष्ठ है कि isolated system के entropy हमेशा बढ़ती रहती है और equilibrium state पर यह maximum हो जाती है ठीक है तो यह सिद्ध करने क के लिए कि विल्गी तंत्र के प्रतेक भाग में ताप का मान समान रहता है इस तंत्र को हम दो भागों में divide कर लेते हैं एक भाग से दूसरे भाग में माना कि Q reversible उश्मा प्रवाहित होती है ठीक है तो यदि DS1 तथा DS2 भाग एक एवं भाग दो में क्रमश है entropy change और T1 और T2 इन भागों के temperature हो तो समीकरण 149 से हम जानते हैं कि T1 DS1 बराबर क्या हो जाएगा minus Q reversible यानकि प्रतम भाग से उश्मा निकल रही है तो इस समीकरण को हम rearrange करके कैसे लिखेंगे DS1 बराबर minus Q reversible upon T1 इसी प्रकार से T2 DS2 बराबर क्या हो गया plus Q reversible यानकि DS2 बराबर क्या हो गया T2 यानकि दूसरे भाग द्वारा उश्मा अवशोशित हो रही है ठीक है यानकि T1 is greater than T2 तो entropy में कुल change क्या होगा चुकि हम जानते हैं कि entropy जो है वो एक positive value होती है तो DS बराबर DS1 प्लस DS2 यानकि DS बराबर minus Q reversible upon T1 प्लस Q reversible upon T2 ठीक है यानकि DS बराबर Q reversible यहाँ पे कोमना ज आएगा तो क्या माना आएगा bracket में minus 1 upon T1 प्लस 1 upon T2 जिसे हम rearrange करके कैसे लिख सकते हैं DS बराबर 1 upon T2 minus 1 upon T1 Q reversible ठीक है तो यानकि उश्मा का प्रभाजो है वो स्वतय है यानि कि natural है spontaneous है तो समय करन 149 के अनुसार DS is greater than 0 होना चाहिए ठीक है यानि कि 1 upon T2 minus 1 upon T1 Q reversible is greater than 0 होना चाहिए यानकि 1 upon T2 minus 1 upon T1 is greater than 0 और ये कभी संभव है जब T1 is greater than T2 यानि कि उश्मा का जो प्रभा है flow of heat जो है वो T1 से निम्नतार T2 की और स्वतय प्रभा होता है यानि कि तंत्र जो है वो साम्य वस्ता में होने पर चुकि हम जानते हैं DS बराबर क् 0 होगा साम्य वस्ता के स्तिती में तो 1 upon T2 minus 1 upon T1 Q reversible बराबर क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा यानि कि 1 upon T2 minus 1 upon T1 बराबर 0 यानि कि T1 बराबर T2 और ये ही thermal equilibrium की condition है कि T1 बराबर T2 यानि कि तंत्र के सभी भागों में ताप एक समान रहता है ठीक है यानि कि कोई तंत्र जो है यदि वो thermal equilibrium में होता है तो उसके सभी portion में temperature value एक जैसी रहती है ठीक है अब अपने next topic helm holds energy यानि कि इस्थिरताप पर तंत्र का रुपांत्रन तो यदि किसी तंत्र की अवस्ता में इस्थिरताप पर रुपांत्रन किया जाता है तो TDS बराबर क्या हो गया DTS तो समय करण 147 क हमने निम्ने प्रकार से लिखेंगे कि minus DE minus W plus DTS is greater than or equal to 0 यानि कि समय करण 147 में हमने TDS की जगे क्या रखा DTS ठीक है यानि कि minus DE plus DTS is greater than or equal to W यानि कि minus D यहाँ पर common निकाल लिया तो bracket में आगया आपके E minus TS is greater than or equal to W यहाँ पर E, T तथा S जो है वो है internal energy, temperature and entropy तो इन variable की combination से यान कि E minus TS से एक नया अपन को यहाँ पर variable प्राप्त होता है नए symbol के रूप में हम इसे show कर सकते हैं जिसे capital A के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है यानिकि A बराबर E minus TS और A को हम कहते हैं system की helm holds energy चुकि जो helm holds energy नया आपको जो symbol मिला है वो E, T और S के variables के combination से मिला है और यह E, T और S जो आपके variables है वो state function है इसलिए helm holds energy भी एक state function होता है ठीक है जो आपके समीकरण 155 है अब हम इसे किस प्रकार से लिख सकते हैं E minus TS की जगे हमने लिखा A तो minus DA is greater than or equal to W ठीक है तो जब हम समीकरण 157 का समा कलन करेंगे तो समीकरण मिले कि आपको minus delta A is greater than or equal to W यानकि delta A को system की helm holds energy change भी कहते हैं तो समीकरण 158 से यह स्पष्ट है कि संतापी रुपांत्रण में यानकि आईसो थर्मल ट्रांसफोर्मेशन में तंत्र के द्वारा किया गया कारिये जो है वो helm holds उर्जा में कमी के बराबर अत्वा उससे कम होता है ठीक है अब है आपके significance of helm holds energy A तो यदि minus delta A is greater than W है तो यह जो शर्थ है वो spontanity की condition को बताती है जबकि minus delta A बराबर W की जो शर्थ है वो equilibrium state की condition को दर्शाती है तो सामने की अवस्था में उश्मा उत्क्रमणिये रूप से प्रवाहित होती है तथा उत्क्रमणिये प्रक्रम में किया गया कारिये maximum होता है इसलिए संतापी रुपान्तरण में या Into Thermal Transformation में maximum कारिये प्राप्त होता है जो कि helm holds उर्जा में कमी के बराबर होता है यानि कि हम कह सकते हैं कि helm holds उर्जा में जो कमी है वो अधिक्तम कारिये के बराबर होती है टीक है यानि कि हम बोलें कि minus delta A बराबर W maximum अब next step ने गिप्स उर्जा यानकी इस्थिरताप वैस्थिरदाप पर रुपांतरन तो किसी भी तंत्री की अवस्था में रुपांतरन जब इस्थिरताप और इस्थिरदाप पर किया जाता है तो इस्थिरताप पर जो transformation होता है उसके लिए TDS बराबर उसे हम लिख सकते हैं D TDS और इस्थिरदाप पर PDV बराबर उसे लिख सकते हैं DPV चीक है तो इस्थिरदाप और इस्थिरताप की अवस्था में समय करन 148 को हम निमने प्रकार से लिख सकते हैं यानि कि माइनस DE और वर्ग को लिखा हमने यहापे माइनस DPV प्लस DTS is greater than or equal to 0 चुकि इस अवस्था म हैं तंत्र में दा बायतन कारे के अलावा अन्यकारे भी होते हैं तो अन्यकारे को हम DWA से वेक्ट करें तो माइनस DE माइनस DPV प्लस DTS प्लस DWA is greater than or equal to 0 चीक है यानि कि माइनस DE माइनस DPV प्लस DTS is greater than or equal to DWA चीक है यानि कि माइनस D यहाँ कॉमन निकाल लिया तो ब्रेकेट में आ गया आपके E प्लस PV माइनस TS is greater than or equal to DWA यानि कि जिसे हम बोलेगी E प्लस PV क्या होता है एन्थेल्पी यानि कि E प्लस PV का जो कॉम्बिनेशन है उसे हम कहते हैं एन्थेल्पी यानि कि माइनस D ब्रेकेट में हो गया हम प्रदर्शित कर सकते हैं यहनकि G बराबर क्या हो गया आपके E प्लस PV माइनस TS या H माइनस TS या A प्लस PV ठीक है तो G को सिस्टम की गिपस एनरजी या फ्री एनरजी कहते हैं और G जिन वेरियेबल के कॉम्बिनेशन से बनता है वे सारे के सारे स्टेट फंक्शन से इसलि प्रकार से लिखा जा सकता है माइनस DG इस ग्रेटर देन और इक्वल टू DWA यानकि जब इसको समाकलित करेंगे तो माइनस डेल्टा जी इस ग्रेटर देन और इक्वल टू WA तो डेल्टा जी जो है वो गिपस फ्री एनरजी चेंज कहलाता है और सम्हे करें ने 163 से यह है कि तंत्र के इस्थिर्ताप और इस्थिर्दाप पर रुपान्तरण में गिपस फ्री एनरजी में कमी जो है वो तंत्र द्वारा दाब आयतन कारे के अतिरिक्त किये गए कारे के बराबर या उससे अधिक होती है ठीक है यानकि माना कि माइनस डेल्टा जी बराबर डबलू तो यह जो कंडिशन है वो रिवर्सिबलीटी की कंडिशन है अता है जो उतक्रमणी रूपांत्रण में गिब्ज उर्जा में जो कमी होती है वो इस्थिर्ट ताप व दाप पर दाब आयतन कारिये के अत्रिक्त किये गए अधिक्तम कारिये के बराबर होगी ठेक है जोकि रूपांत्रण जो है वो आपके स्वत्य है इस्पॉंटेनियस है तो इस रूपांत्रण में दाब आयतन कारिये के अत्रिक्त कोई अन्यकारिये नहीं होता है अर्था डबलू ए बराबर क्या हो जाएगा जीरो और यह कब होगा जब सिस्टम एकलिवरियम स्टेट में है औ और वहाँ पर जो ट्रांस्फोर्मिशन हो रहा है वो स्पॉंटेनियस हो रहा है तो समीकरण 163 क्या रूप ले लेगी माइनस डेल्टा जी इस ग्रेटर देन और एकल टू जीरो यह हम बोलें कि डी जी एड दी कॉंस्टन टेंप्रेचर और प्रेशर इस लेस देन और एकल टू जीरो ठीक है तो सामय वस्ता के इस्तिती में समीकरण 164 के द्वारा माइनस डेल्टा जी बराबर जीरो और यही जो है वो स्पॉंटेनिटी की कंडिशन में क्या हो जाएगा आपके माइनस डेल्टा जी इस ग्रेटर देन टू जीरो यानिकि एकलुगरियम स्टेट मे है जब आपके प्रोसेस तब माइनस डेल्टा जी बराबर जीरो और जब आपके स्पॉंटेनिएस है प्रोसेस तब माइनस डेल्टा जी इस ग्रेटर देन जीरो होगा या हम बोलें कि डेल्टा जी इस लेस देन जीरो होगा तो इस प्रकार हम देखते हैं कि उश्मा गतिक प्रक्रिया की साम्यावस्था तथा स्वतहे प्रवर्तिता यानिकी equilibrium state and spontaneity को determine करने में gift free energy का बहुत important role होता है ठीक है तो एक रासाइनिक अभिक्रिया के reference में यदि हम देखें तो यदि देल्टा जी अगर negative है किसी भी chemical reaction के लिए तो वो जो reaction है वो स्वतहे प्रवर्तित होगी spontaneous होगी यानिकी natural उसमें change देखने को मिलेगा ठीक है फिर दूसरा है यदि आपके डेल्टा जी equal to zero है तो यह अभिक्रिया जो है वो equilibrium state में होगी यानिकी जो परिवर्तन है वो साम्मे में होगा साम्मे में होगा फिर तीसरा है आपके यदि डेल्टा जी धनात्मक है तो क्या होगा कि डेल्टा जी अगर आपके धनात्मक है तो अभिक्रिया स्वतह प्रवर्तित नहीं होगी अर्थार जो प्रक्रम है वो non spontaneous होगा और हम बोले कि opposite direction में अभिक्रिया स्वतह होगी ठीक है तो उप्यूक्त तीन बिंदूं के आधार पर गिज उर्जा परिवर्तन को किसी तंत्र अथ्वार आसायनिक अभिक्रिया की स्वतह प्रवर्तिता तथा साम्मे वस्था के लिए हम आधार बना सकते हैं ठीक है